एक बार की बात है, बीर्बल को दर्बार आने में देरी हो गई। राजा अकबर बेसबरी से बीर्बल का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही बीर्बल दर्बार में पहुँचे, अकबर ने उनसे देरी का कारण पूछा। बीर्बल कहने लगे कि आज जब वह घर से निकल रहे थे, तो उनके छोटे-छोटे बच्चों ने उन्हें रोक दिया और कहीं न जाने की जिद करने लगे। किसी तरह बच्चों को समझा बुझा कर निकलने में ही देरी हो गई। राजा को बीर्बल की इन बातों पर बिलकुल यकीन नहीं हुआ। उन्होंने सोचा कि बीर्बल देर से आने का जूठा बहाना कर रहे हैं। उन्होंने बीर्बल को कहा कि बच्चों को मनाना इतना भी कठिन काम नहीं है। अगर वे ना माने तो थोड़ा डांटड पठ कर उन्हें शांत किया जा सकता है वहीं बीरबल इस बात से परिचित थे कि बच्चों के मासूम सवालों और जित को पूरा कर पाना बेहत मुश्किल होता है जब अकबर इस बात से संतुष्ट न हुए तो बीरबल को एक उपाय सूझा उन्होंने राजा के सामने एक शर्त रखी उन्होंने कहा कि वह इस बात को सिध कर सकते हैं कि छोटे बच्चों को समझाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन इसके लिए उन्हें एक छोटे बच्चे के जैसे व्यवहार करना होगा वराजा को उन्हें समझाना होगा राजा इस शर्त के लिए तयार हो गए अगले ही पल बीरबल एक बच्चे के जैसे चिलाने और रोने लगे राजा ने उन्हें मनाने के लिए उन्हें अपनी गोद में उठा लिया बीरबल गोद में बैठ कर राजा की लंबी मूचों से खेलने लगे कभी वे बच्चों की तरह मुह बिगारते तो कभी मूचों को खीचने लगते अभी तक राजा को कोई आपत्ती नहीं हो रही थी जब बीरबल मूचों से खेल कर ठक गए तो गन्ना खाने की जिद करने लगे राजा ने बच्चा बने बीरबल के लिए गन्ना लाने का आदेश दिया जब गन्ना लाया गया तो बीरबल ने नई जिद पकड़ ली की उन्हें छिला हुआ गन्ना चाहिए एक सेवक द्वारा गन्ने को छिला गया अब बीरबल जोर-जोर से चीखने लगे की उन्हें गन्ना छोटे-छोटे टुकडों में कटा हुआ ही चाहिए उनकी जिद को पूरा करने के लिए गन्ने को छोटे-छोटे टुकडों में काटा गया जब राजा ने इन टुकडों को बीरबल को खाने के लिए दिया तो बीरबल ने उन टुकडों को जमीन पर फैंक दिया राजा को यह देखकर बहुत गुस्सा आया उन्होंने गुस्से से बीरबल से पूछा, तुमने गन्ने को नीचे क्यों फेंका? चुपचाप से इसे खालो, डांट सुनकर बीरबल अब और भी जोर से रोने वचीखने लगे अकबर ने प्यार से पूछा, कहो बीरबल तुम क्यों रो रहे हो? बीरबल ने जवाब दिया मुझे अब छोटा नहीं एक बड़ा गन्ना चाहिए अकबर ने उन्हें एक बड़ा गन्ना लाकर दिया लेकिन बीरबल ने उस बड़े गन्ने को हाथ तक न नहीं लगाया अब राजा अकबर का गुस्सा बढ़ रहा था उन्होंने बीरबल से कहा कि तुम्हारी जिद के अनुसार तुम्हें बड़ा गन्ना लाकर दिया गया है तुम इसे न खाकर रो क्यों रहे हो? बीरबल ने जवाब दिया मुझे इन ही छोटे-छोटे टुकडों को जोड़ कर एक बड़ा गन्ना खाना है राजा ने बीरबल की इस जिद को सुनकर अपना सिर पकड़ लिया और अपनी जगह जाकर बैठ गए उन्हें परेशान देखकर बीरबल ने बच्चा बनने का नाटक खत्म किया और राजा के समक्ष गए उन्होंने राजा से पूछा क्या अब आप इस बात से सहमत हैं कि बच्चों को समझाना यकीनन एक मुश्किल काम है राजा ने हामेश सिरहिलाया और बीरबल को देख मुस्कुराने लगे इस कहानी से हमें यह जानने को मिलता है कि बच्चे बहुत मासूम होते हैं अक्सर हम उनके नादान सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं लेकिन फिर भी उन्हें प्यार से समझा कर वह अनेक उदाहरन देकर उनकी जिद्व जिग्यासा को शांत किया जा सकता है